Welcome to the new lecture और इस लेक्चर का टाइटल है Situational-Based Cricket Commentary. मैं आपको सिचुएशन दूंगा और उस पे आपको Cricket Commentary करनी है। बेसिकली एक तरह की एक्टिविटी है, आप इसको क्विज भी कह सकते हैं। तो मैं आपको फटाफट सिचुएशन बता देता हूँ और उसी तरह से आप अपने घर पे Cricket Commentary करिएगा ये वीडियो देखते देखते। पहली सिचुएशन तो ये है कि एक बहुत ज़बरदस्त बॉलर है, फास्ट बॉलर है और आईपीएल में खेल रहा है, लेकिन वो पहले ही मैच जब खेल रहा है तो क्रिस गेल है उनके सामने और क्रिस गेल ने उनकी खूब पिटाई करी है, छक्के चौकों से बरसात कर दी है। और आप commentary बॉक्स में बैठे हुए हैं, आप जानते हो बहुत होनहार खिलाड़ी है, आप कैसे Cricket Commentary करेंगे उस वक्त? एक ये सिचुएशन हो गई। अपने आप को इस सिचुएशन में रखिए और विजुअलाइज करिए कि ये छः बॉलें फेंकी उन्होंने, जिसमें चार पे चौके पड़े और दो पे छक्के पड़े हुए हैं, और क्रिस गेल ने तहस नहस कर दिया इस बॉलर को। कैसे डिस्क्राइब करेंगे आप ये सिचुएशन? एक सिचुएशन तो ये हो गई। आप यहाँ पे मेरी वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं। दूसरी सिचुएशन, यही सेम बॉलर है, यही सेम बॉलर है और यही सिचुएशन है, लेकिन ये जो बॉलर है वो आपका सगा भाई है और आप commentary बॉक्स में बैठ के commentary कर रहे हैं। अब सिचुएशन के हिसाब से कैसे commentary करेंगे आप? अब इस वीडियो को आप यहीं पॉज करिए क्योंकि तीसरी सिचुएशन आ रही है। तीसरी सिचुएशन ये है कि ये जो बॉलर है ये आपका दोस्त है, बहुत ही ज़बरदस्त दोस्त है और इसकी पिटाई हो रही है मैदान में क्रिस गेल द्वारा। अब आप कैसी Cricket Commentary करेंगे? पॉज करिए यहीं वीडियो को और जो आपकी पहली, दूसरी, तीसरी commentary है उसको एनालाइज करिए कि देखिए जो पहली commentary थी आपने commentator, commentator बन के आपने commentary करी थी, उस प्लेयर से आपका कोई लेना देना नहीं था। सेकंड सिचुएशन क्या रही, मैंने बोला वो आपका भाई है, वो बॉलर। थर्ड सिचुएशन क्या बोली, मैंने बोला वो आपका बेस्ट फ्रेंड है। अब जब आप देखेंगे वो commentary आप सुनेंगे तो आपको तीन पर्सपेक्टिव नज़र आएंगे। सिचुएशन एक ही है लेकिन पर्सपेक्टिव तीन है, क्योंकि मैंने सिचुएशन को आपके हिसाब से बदल दिया। तो ये थी Situational-Based quiz. चलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।